जब सिद्धार्थ आगे चले गए अपनी जर्नी पर, आई एम श्योर किसी न किसी ने आपको आके कहा होगा कि शहनाज ईश्वर की ये मर्जी थी, ईश्वर की मर्जी के आगे हम क्या कर सकते हैं। अब इंटेंशन बहुत प्योर होती है क्योंकि बचपन से ही ये बात सुनी होती है, लेकिन हमारा मन एक सेकंड रुक कर बोले, ईश्वर को मेरे से या उनसे थोड़ी कोई प्रॉब्लम थी कि जो वो मेरे साथ ऐसा करते, तो वो ईश्वर की मर्जी से नहीं गए हैं दूसरे कॉस्ट्यूम के अंदर। हमारा ये कार्मिक अकाउंट था, इतने ड्यूरेशन के बाद उन्हें एक नए कॉस्ट्यूम में जाना था। तो फिर हम भगवान से डरते नहीं, उल्टा जब हमारे जीवन में ऐसी सीन आती है, हमें उसको क्रॉस करने के लिए जो पावर चाहिए, हम भगवान से वो पावर, वो शक्ति, वो प्यार लेते हैं। लेकिन अगर मेरे अंदर ये फिट हो जाए कि वो जो आगे गए वो ईश्वर की मर्जी से गए, तो मुझे वो ईश्वर कैसा लगेगा फिर, जिसने मेरी लाइफ पूरी ऐसे वैसे हो गई, तो मुझे वो ईश्वर तो अच्छा लग ही नहीं सकता उस टाइम पर।
अच्छा,
और इसीलिए फिर हम डरना शुरू हो जाते हैं उससे।
नहीं, बट मुझे अच्छे लगते हैं ईश्वर, क्योंकि मैं हमेशा ये सोचती हूँ, मतलब लोगों को भी जैसे किसी ना किसी का कोई ना कोई चला ही जाता है ना, तो मुझे लगता है जो मैंने भी एक्सपीरियंस किया कि हमें हमेशा ये नहीं सोचना नहीं हमें और रहना था, अभी मेरा ये नहीं पूरा हुआ, ये नहीं पूरा हुआ।
हाँ। हाँ जी।
हमें ये सोचना चाहिए कि हमारी कितनी अच्छी मेमोरीज है। मतलब लोग, लोग क्या, मैं भी थी बॉडी कॉन्शियस ज्यादा है, तो मैं अब जो सोल कॉन्शियस हूँ, तो मैं हमेशा ये सोचती हूँ कि उस आत्मा ने मुझे कितनी, कितना ज्ञान, कितना मतलब मेरे को जो चीज ना समझ थी, लोगों को एनालाइज नहीं कर पा रही थी, सब पे ट्रस्ट कर, करती थी, तो बहुत ही इनोसेंट थी मैं पहले।
हाँ। यस। यस।
तो उस आत्मा ने मेरे को इतना कुछ सिखाया लाइफ में आगे, तो उस परमात्मा ने ही मुझे उस आत्मा के, आत्मा के साथ रखा, अ, मतलब एज अ फ्रेंड, कि वो मुझे कुछ ना कुछ सिखा सके लाइफ में।
हाँ, हाँ। हम्म, यस।
उस दो साल में मैंने इतना कुछ सीखा, तो शायद वो परमात्मा ने ही उसको कि ये गलत, शायद इसका रास्ता जो है, मेरा रास्ता जो है परमात्मा की तरफ जाना था, तो इसी वजह से ये आत्मा मेरी लाइफ में आई, उसने मेरे को इतना कुछ सिखाया, तुम लोगों के साथ मिलाया, और मैं इतना स्ट्रांगली हर चीज को हैंडल कर सकती हूँ, मतलब मैं इतनी स्ट्रांग हूँ।
हम्म। राइट। यस।
तो एक चीज और कि हमें हमेशा ये सोचना चाहिए कि हमें कभी मटीरियलिस्ट नहीं होना चाहिए। जब भी हम देखते हैं हमें आता नहीं ये चीज, जब मैं मतलब कहीं शूट पे जाती हूँ तो मैं सोचती हूँ वो भी शूट करते थे, है ना, ये तो मैं सोचती क्यों, मैं अच्छा करूं, परमात्मा मुझे हिम्मत दे के मैं हमेशा ट्राई करूं कि अच्छा करती रहूं, अच्छा करती रहूं, मतलब मैं ट्राई करती रहूंगी। तो क्यों ना मैं अपने अंदर ही ये चीज कि मैं परफॉर्मेंस अच्छी दे पाऊं, उनकी परफॉर्मेंस भी मैं करूं, है ना।
यस। यस, बिल्कुल।
तो मैं हमेशा ये सोचती हूँ। और हमें हमेशा किसी का भी, लोगों के, बहुत लोग हैं, बहुत दुखी है दुनिया, है ना, कोरोना से इतनी दुनिया का हो गया, ऐसे देहांत हो गया, तो बहुत लोग जा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
बट हमें हमेशा मेमोरीज, कोई ना कोई बहाना बनता है, लेकिन हमें हमेशा उनकी अच्छी मेमोरीज के साथ रहना। मतलब मैं सिद्धार्थ को हमेशा बोलती थी हाय मेरे को ना शिवानी बहन के साथ बात करनी, मुझे बड़े अच्छे लगते हैं ये वो। तो उन्होंने मेरे को हमेशा यही बोला कि पक्का, अरे पक्का करेंगे, पक्का करेंगे, देखना तू चिल कर रही है वो, है ना, करेंगे।
हाँ।
तो मतलब वो उसके हम कई लोग सोचते नहीं अब नहीं मुझे रहना, मेरा तो अब तो मैं मर ही जाऊं तो अच्छा है, ये लोगों की वर्डिंग है ये, है ना।
यस।
मतलब मेरी भी थी कि हमें तो अब नहीं रहना चाहिए, हमें तो ऐसे करना चाहिए, अब मैं क्या।
हम्म, हम्म। आपने तो बचपन से सीखा होगा ना, मन जीते, मन जीते।
मैंने बचपन से तो नहीं सीखा, बट मैंने जो सीखा इन डेढ़ साल में बहुत कुछ सीखा।
अच्छा, हम लोग बचपन से सीखते आए थे कि मन जीते जग जीते होता है।